हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज के वीडियो में हम बात करेंगे all Marvel movies and series phase five and phase six. तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ फ्यूचर में कौन सी मूवीज आने वाली है या उनकी रिलीज डेट कौन सी है सिर्फ यही नहीं बताने वाला हूँ, साथ ही साथ आपको ये भी गाइडेंस करूंगा कि उन मूवीज या सीरीज के पहले आपको कौन सी मूवीज या सीरीज देखनी जरूरी है ताकि वो जो मूवी आप देखने जाओगे वो अच्छे से आपको समझ में आ सके। और इस साल marvel cinematic universe के Phase 5 की शुरुआत होने वाली है सबसे पहली movie Ant-Man and the Wasp Quantumania से। तो 17 फरवरी 2023 को ये मूवी रिलीज होने वाली है और ये MCU की आने वाली मूवीज के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। अभी इसके पीछे का रीज़न क्या है वो भी जान लीजिए। इस फिल्म का जो विलन है कैंग द कॉन्करर, जिसको आपने ट्रेलर में ऑलरेडी देख चुके होंगे, ये आने वाली avengers की द कैंग डायनेस्टी का मेन विलन रहने वाला है। जैसे इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम का विलन थैनोस था, वैसे ही कैंग डायनेस्टी और उसके बाद सीक्रेट वॉर्स नाम की मूवी आने वाली है, उसमें ये एज अ विलन का रोल प्ले करने वाला है। तो आप समझ सकते हो कि इस कैरेक्टर का इंपॉर्टेंस कितना है। लेकिन क्या आपको डायरेक्टली ये मूवी देखनी चाहिए? ऐसा नहीं है गाइस। इसके पहले एंटमैन की कुछ और मूवीज भी आई है, तो वो कौन से सीक्वेंस में आपको देखनी है उसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटली वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन में दे दूंगा। लेकिन उस वीडियो में मैं लोकी के सीजन 1 का जिक्र करना भूल गया हूँ, तो वो भी आप जरूर से चेकआउट करना, क्योंकि एक्चुअली कैंग द कॉन्करर की एंट्री लोकी के सीजन 1 से हुई थी और ये फिल्म का ट्रेलर तब तक आया नहीं था, तो मुझे आइडिया नहीं था कि इस फिल्म में वो as a villain role play करने वाला है। तो इसके बाद दो सीरीज आने वाली है जिनकी रिलीज डेट एग्जैक्ट कंफर्म नहीं है, लेकिन इतना पता है कि जनवरी से लेके अप्रैल के बीच में कभी भी आएगी। सबसे पहले आने वाली है व्हाट इफ सीरीज का सीजन 2। तो ऑब्वियस है कि what if series season 2 देखना है तो 1 आप देख लीजिए। इसके बाद तीसरे नंबर पे जो सीरीज आने वाली है इसका नाम है सीक्रेट इन्वेजन। तो भाई साहब निक फ्यूरी यानी सैमुअल जैक्सन को हमने ऑलमोस्ट हर marvel की मूवी में देखा है और वो हर मूवी में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेकिन इसके बावजूद भी निक फ्यूरी के ऊपर इंडिविजुअली ना मूवी बनी थी ना सीरीज बनी थी, लेकिन ये पहली सीरीज है जो एक्चुअली निक फ्यूरी के ऊपर फोकस रहने वाली है। लेकिन ये सीरीज देखने से पहले आपको स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम, वहां से इस सीरीज की कंटिन्यूटी होने वाली है, तो आपको सीक्रेट इन्वेजन आसानी से समझ में आ जाएगी। इसके बाद फोर्थ नंबर पे Guardians of the Galaxy volume 3 आने वाली है और ऑब्वियस है कि वॉल्यूम 3 नंबर से ही पता चल रहा है कि इसकी पिछली मूवीज हमको देखना जरूरी है, लेकिन उसी के साथ साथ कुछ मूवीज और कुछ सीरीज भी आपको देखनी जरूरी है। तो वो कौन से सीक्वेंस में आपको देखनी चाहिए उसके ऊपर भी मैंने डेडिकेटली वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मिल जाएगा और आई बटन में भी उसका लिंक अगर दे पाया तो दे दूंगा। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे आने वाला है लोकी सीजन 2।
अभी इसकी तारीख एग्जैक्ट कंफर्म नहीं है, लेकिन ये मई या अगस्त के बीच में कहीं तो आने वाला है। और इसके पहले आपको ऑब्वियसली कि लोकी का सीजन वन देखना जरूरी है। लेकिन अगर आप लोकी के हार्डकोर फैन हो तो लोकी के और थॉर के ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, all Thor and Loki movies and series, वो भी आप चेकआउट करना ताकि आपको लोकी का जो पूरा जर्नी है ना वो समझ में आसानी से आ जाएगा और उसके बाद सीजन वन और टू देखोगे तो ज्यादा एंजॉय कर पाओगे। उसके बाद आने वाली है 28 जुलाई 2023 में द मार्वल्स। हालांकि ये कैप्टन मार्वल्स जो है उसका सीक्वल रहने वाली है, लेकिन कैप्टन मार्वल्स के साथ साथ आपको मिस marvel नाम की जो एक सीरीज आई थी इसके पहले, वो भी आपको जरूर से देखनी चाहिए, क्योंकि उन दोनों को भी, मिस marvel और कैप्टन marvel, इन दोनों को भी द मार्वल्स में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद सेवन नंबर पे आने वाली है सीरीज आयरन हार्ट। ये सितंबर अक्टूबर के दरमियान रिलीज होएगी, एग्जैक्ट तारीख नहीं पता है। और ये सीरीज में जो कैरेक्टर है आयरन हार्ट का, वो एक्चुअली एक लड़की है, वो लड़का नहीं है। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये आयरन मैन को रिप्लेस करने के लिए ये कैरेक्टर MCU में इंट्रोड्यूस किया गया है। इस कैरेक्टर की एग्जैक्ट एंट्री हुई थी ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर में। इस वजह से इस सीरीज के पहले आपको वो फिल्म, और अगर ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर देखोगे तो ऑब्वियसली ये ब्लैक पैंथर की भी सारी मूवीज आपको देखनी पड़ेंगी। तो वो कौन से सीक्वेंस में देखना है उसका भी मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर से आप वो भी चेकआउट करना। अभी इसके बाद आठवें नंबर पे एक सीरीज आने वाली है जिसका नाम है इको। तो ये इको जो कैरेक्टर है ये इसके पहले हॉकआई नाम की जो सीरीज आई थी उसमें हमको दिखाई दी थी। तो ऑब्वियस है कि इको सीरीज देखने से पहले आपको हॉक आई सीरीज का सीजन वन देखना जरूरी है, क्योंकि वहीं से इस कैरेक्टर की कंटिन्यूटी रहने वाली है। और इसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट बात, नेटफ्लिक्स marvel की एक पुरानी सीरीज है डेयर डेविल, जिसका मेन हीरो डेयर डेविल और उसका मेन विलन उस सीरीज का विल्सन फिस्क, ये भी हमें इको में देखने को मिलने वाले हैं। तो डेयर डेविल की इंडिविजुअल एक सीरीज तो आने ही वाली है, उसके बारे में मैं आगे बात करूंगा ही, लेकिन ये दो कैरेक्टर अभी जो MCU यानी marvel cinematic universe में एग्जैक्ट इस सीरीज से इंट्रोड्यूस होने वाले हैं, तो उसके वजह से आपको डेयर डेविल के जो पुराने तीन सीजन है वो भी जरूर से देख लीजिएगा। और ये भी नवंबर दिसंबर के आसपास कभी तो आएगी, एग्जैक्ट तारीख इसकी कंफर्म नहीं पता है। इसके बाद नाइन नंबर पे वापस से एक सीरीज आने वाली है, ये कंफर्म है कि नवंबर दिसंबर में आएगी 2023 के, लेकिन वापस से तारीख कंफर्म नहीं है हमें। इस सीरीज का नाम है एगाथा कोवेन ऑफ केओस। इसमें हमको एगाथा हार्कनेस नाम की जो कैरेक्टर है जो हमें वांडा विजन में देखने को मिली थी वो यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो ऑब्वियस है कि ये सीरीज देखने से पहले आपको वांडा विजन देखनी पड़ेगी, क्योंकि वहीं से इस कैरेक्टर की कंटिन्यूटी स्टार्ट होती है। उसके बाद टेन नंबर पे आती है series Daredevil born again. तो जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि नेटफ्लिक्स marvel की एक डेयर डेविल सीरीज चल रही थी, तो उसी का हीरो मैन और उसी का मेन विलन विल्सन फिस्क, या जिसको किंग पिन आप कैरेक्टर के नाम से जानते होंगे, वही इस सीरीज में भी कंटिन्यूटी में रहने वाले हैं। अब इसकी जो कंटिन्यूटी है ना उसके बारे में मैं खुद थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, क्योंकि देखिए मेरे को पता था कि ये सीरीज आने वाली है तो इसलिए मैंने डेयर डेविल की पुरानी तीनों सीजन देख लिए है। लेकिन अभी हाल फिलहाल में ऐसा सुनने को आया कि डेयर डेविल के जो तीन सीजन है उसका ये बॉर्न अगेन से कोई कनेक्शन नहीं रहने वाला है ऐसा, बट एग्जैक्ट मुझे नहीं पता है। अगर आपको एंजॉय करना है इन लोग का रिलेशनशिप कैसा था विल्सन फिस्क का और डेयर डेविल का, तो आप वो तीन सीरीज देखिए, क्योंकि मेरे हिसाब से नेटफ्लिक्स marvel की जितनी भी सीरीज बनी है उसमें की बेस्ट सीरीज है डेयर डेविल। और जो आठवें नंबर पे मैंने अभी आपको सीरीज बताई थी इको, इको की कैरेक्टर है वो हमें शायद डेयर डेविल में देखने को मिलने वाली है। उसके बाद इलेवन नंबर पे फिल्म आती है Captain America New World Order. ये तीन मई 2024 में आने वाली है और इस फिल्म में बहुत ज्यादा बदलाव हमें देखने को मिलेंगे कंपेयर टू पुराने कैप्टन अमेरिका मूवीज से। तो भाई साहब आपको अगर ये मूवी देखनी है तो इसके पहले आपको कौन सी कौन सी मूवीज और सीरीज देखनी जरूरी है उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हो सके तो आई बटन में भी मैं देने की कोशिश करूंगा। और वो अगर मूवीज है और सीरीज है उनको अगर आप सीक्वेंस वाइज नहीं देखे होंगे या नहीं देखे हो, कुछ उसमें का मिस किया है, तो आपको Captain America New World Order में चल क्या रहा है बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। तो गाइज इसके बाद ट्वेल्थ नंबर पे जो मूवी आने वाली है इसका नाम है थंडरबोल्ट्स। इसको आप समझ सकते हो कि marvel की ये सुसाइड स्क्वाड या द सुसाइड स्क्वाड है। इसका रीजन सिंपल है कि इसमें सुपर हीरोज नहीं है तो सुपर विलन्स की एक टीम बनाई जाएगी और सेम जैसे सुसाइड स्क्वाड में वो लोग गवर्नमेंट के लिए कुछ काम करते हैं वैसे ही इसमें भी गवर्नमेंट के लिए काम करने के लिए हमको ये सुपर विलन्स जाते हुए दिखाई देंगे। लेकिन देखिए सुसाइड स्क्वाड डीसी में जब बनी थी तब उन कैरेक्टर्स के ऊपर कोई भी इंडिविजुअल फिल्म बोलो या वो किसी भी पुरानी फिल्म में नजर नहीं आए थे, तो हमको कंटिन्यूटी का फर्क डीसी फिल्म्स देखते वक्त नहीं पड़ा था। लेकिन जब मार्वल्स की बात आती है तो मैं आपको एक चीज बता दूं, इस फिल्म में जितने भी सुपर विलन दिखाए गए हैं वो पुरानी सारी मूवीज में दिखाई दे रहे हैं। तो अभी इसमें कौन-कौन से कैरेक्टर्स है पहले मैं आपको वो समझाता हूँ। देखिए सबसे पहला कैरेक्टर है विंटर सोल्जर, जिसका नाम है बकी बार्न्स, जो आपको पता है कि कैप्टन अमेरिका का खास फ्रेंड है, तो आपको उसके लिए कैप्टन अमेरिका की सारी मूवीज देखनी पड़ेंगी। और उसके बाद the Falcon and the Winter Soldier नाम की सीरीज है वो भी देखनी पड़ेगी ताकि वो कैरेक्टर क्या है वो आपको अच्छे से समझ में आ सकेगा। उसके बाद सेकेंड नंबर पे कैरेक्टर है होस्ट, या इस कैरेक्टर को आप एवा स्टार नाम से भी जानते होंगे। ये नजर आई थी एंटमैन एंड द वॉस्प, जो एंटमैन का सेकंड पार्ट था उसमें, तो आपको ऑब्वियस है कि वो फिल्म भी देखनी पड़ेगी, तब आपको ये घोस्ट कैरेक्टर समझ में आएगा। उसके बाद थर्ड नंबर पे जो कैरेक्टर है उसका नाम है जॉन वॉकर। ये एक यूएस एजेंट है और इसका कैरेक्टर हमको नजर आया था सबसे पहले the Falcon and the Winter Soldier में। उसके बाद चौथे नंबर पे जो कैरेक्टर है उसका नाम है वैलेंटीना एलेग्रा डे फॉन्टेन। तो ये सीआईए की न्यू डायरेक्टर है ऐसा दिखाया गया है। इस कैरेक्टर का जिक्र जो है वो आपको Falcon and the Winter Soldier में सबसे पहले देखने को मिलेगा। फिर ब्लैक विडो के पोस्ट क्रेडिट सीन में ही आपको नजर आएगी।
और ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर में ये कैरेक्टर आपको देखने को मिलेगी। तो इसलिए ये सब फिल्में और सीरीज आप इसके पहले देख लीजिए। और इसके बाद जो तीन कैरेक्टर्स के नाम है मैं बता रहा हूँ, येलेना बेलोवा, ये जो कैरेक्टर है जो सेकेंड ब्लैक विडो रहती है, या फिर रेड गार्जियन हो गया, और तीसरा कैरेक्टर है टास्क मास्टर। ये तीनों कैरेक्टर आपको सबसे पहले देखने को मिलेंगे ब्लैक विडो मूवी में। तो इसके लिए आपको ब्लैक विडो जरूर से देखने पड़ेगी। थंडरबोल्ट के पहले जो मूवी मैंने आपको बताई थी Captain America New World Order, वो भी आपको देखनी पड़ेगी, क्योंकि उसका भी एक कैरेक्टर है जिसका नाम है थैडियस और उसका ही एग्जैक्ट नाम है थंडरबोल्ट, तो वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। तो ये सारी जो मूवीज और सीरीज में बताइए, कहीं पे तो नोट करके रखिए या वीडियो वापस से रिवाइंड करके उतना सुनिए, नोट करके रखिए और उतना आप जरूर से देख के रखना जब आपको थंडरबोल्ट्स देखने जानी होगी। इसके बाद 6 सितंबर 2024 में रिलीज होने वाली है ब्लेड। तो ये ब्लेड मूवी का पुरानी जो तीन ब्लेड मूवीज आई थी उसके साथ कोई भी कनेक्शन नहीं है। अभी मेरे पास ब्लेड मूवी के बारे में दिखाने के लिए कुछ भी नहीं था, इसके लिए उसका ट्रेलर यहाँ पे आपके सामने चल रहा है, तो इसका कुछ कनेक्शन नहीं है। जस्ट आप समझ लीजिए कि कैरेक्टर किस किस्म का है। इसमें जो ब्लेड का कैरेक्टर प्ले करने वाला एक्टर है उसका नाम है महेरशाला अली, जिसको दो बार ऑस्कर अवार्ड मिला हुआ है। और इसने ल्यूक केज नाम की एक मार्वल्स की ही सीरीज है उसमें कॉटन माउथ नाम के कैरेक्टर का रोल प्ले किया हुआ है। लेकिन अब जैसे कि आपको पता ही है कि वो नेटफ्लिक्स की सीरीज अभी मार्वल्स वालों ने बंद कर दिया है और वो शायद ही वापस से रिन्यू होने वाली है। तो इसके लिए आप वो दिमाग में मत रखो कि वो कैरेक्टर और इस कैरेक्टर का कुछ कनेक्शन है, तो कुछ भी कनेक्शन नहीं रहने वाला है। और इस कैरेक्टर का सिर्फ एक वॉइस कैमियो हुआ था इसके पहले इटर्नल्स नाम की जो फिल्म आई थी उसमें। तो यहाँ तक Phase 5 जो है वो खत्म हो जाता है, ठीक है। देखिए अभी यहाँ पे मैंने जितनी मूवीज और सीरीज बताई है इतनी तो आने ही वाली है, लेकिन जरूरी नहीं है कि सिर्फ इतनी होगी। इसमें कई सारे बीच में टेलीविजन स्पेशल्स भी आ सकते हैं, कोई शॉर्ट सीरीज भी आ सकती है, यानी शॉर्ट मूवीज की सीरीज आती है वो भी आ सकती है, या एक आध फिल्म या सीरीज ऐड हो सकती है। तो जब कुछ नया ऐड होएगा मैं आपको जरूर बताऊंगा। अभी इसके बाद आते हैं Phase 6 के ऊपर। तो Phase 6 की चार मूवी जो है वो ऑलरेडी कंफर्म हो चुकी है। देखिए सबसे पहले 8 नवंबर 2024 को इनकी मूवी आने वाली है डेडपूल 3, जो Phase 6 की स्टार्ट इससे होगी ऐसा कहा जा रहा है, लेकिन मुझे डाउटफुल लग रहा है, शायद इसके पहले भी कोई ना कोई एक आध मूवी आएगी। अभी ये लोग रिवील नहीं कर रहे, होगा कोई रीजन हम नहीं जान सकते, या फिर ये जो 8 नवंबर को रिलीज होने वाली है ये थोड़ी पहले रिलीज हो जाएगी, ऐसा भी हो सकता है। तो मैं आपको सच बता रहा हूँ, जितनी भी मूवीज और सीरीज बताई उसमें सबसे ज्यादा एक्साइटेड मैं इस मूवी के लिए हूँ, क्योंकि भाई साहब डेडपूल 1 और डेडपूल 2 ऐसा माल था ना, मतलब उसको फूको सुंगो कुछ भी करो भाई, दोबारा देखो चार बार देखो भाई, वो इतना मजे देने वाला माल है कि अब मैं क्या ही बोलूं यार। और सबसे बड़ा डिसीजन मुझे MCU वालों का ये लगता है कि आपको पता होगा कि ये PG-13 रेटेड मूवीज बनाते हैं, यानी जिसमें खून खराबा नहीं होता है, जिसमें कुछ भी सेक्सुअल कंटेंट नहीं होता है। लेकिन आपको पता होगा कि डेडपूल 1 और 2 में भर भर के खून खराबा और सेक्सुअल कंटेंट भी था, डेडपूल 1 में तो हद से ज्यादा था। तो वो सारी चीजें आपको डेडपूल 3 में देखने को मिलेगी। ये इस फिल्म को सिर्फ एक्सेप्शन बना रहे कि आर रेटेड बनाएंगे, तो ये मेरे लिए एक मजे की बात होने वाली है। बाकी आपके लिए क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरे को। दूसरी इस फिल्म में खुशी की बात यह है कि X-Men की जितनी भी फिल्में रही है उसमें वुल्वरिन का जो कैरेक्टर है उसके लिए हम हमेशा से एक्साइटेड रहे हैं और उसको एज अ वुल्वरिन के रूप में जिंदगी भर देखना पसंद करते हैं। और ऐसे में जब लोगान रिलीज हुई थी तब ह्यूज जैकमैन जो इसका मेन एक्टर है, इसने घोषणा की थी कि आगे से मैं लोगान का कैरेक्टर प्ले नहीं करूंगा। और सच बता रहा हूँ, एक बहुत बड़ी निराशा वाली बात थी। लेकिन अभी हाल ही में कुछ दिन पहले डेडपुल 3 में लोगान हमको यानी वुल्वरिन हमको वापस से देखने को मिलेगा। भाई साहब इस वजह से ये फिल्म मैं बता रहा हूँ ना, आप लिख के ले लो, ये फिल्म जितनी भी अभी तक फिल्में बनी है उसमें ऑलमोस्ट सारी फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। अब पता नहीं avengers का तोड़ेगी कि नहीं तोड़ेगी, बट जितनी बाकी MCU की फिल्में बनी है उन फिल्मों का रिकॉर्ड तो इस फिल्म की वजह से जरूर टूटने वाला है। इसके बाद 15 नंबर पे फिल्म आने वाली है फैंटास्टिक फोर। तो भाई फैंटास्टिक फोर नाम सुन के आपको पुरानी फैंटास्टिक फोर सोच रहे होंगे कि देखनी पड़ेगी, कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये फैंटास्टिक फोर को प्रॉपरली रिबूट कर रहे हैं। और इसके बाद आती है 2 मई 2025 को avengers द कैंग डायनेस्टी। मतलब कितने साल के बाद ये avengers की मूवी बनाने वाले, पता है आपको? avengers एंड गेम 2019 में आई थी, मतलब लगभग 6 साल के बाद आएगी। तो ये कहने की जरूरत नहीं है मुझे कि ये मूवी जब आएगी तो ये पुरानी जितनी भी मूवीज बनी है ना, मतलब वो अवतार हो, ये अभी अवतार 2 पता नहीं करेगी कि नहीं करेगी, शायद ही कर पाएगी, या avengers एंड गेम में सारी मूवीज का रिकॉर्ड टूटने वाला है। क्योंकि avengers मूवी के जितने दीवाने लोग आज है उतने किसी भी सीरीज के दीवाने नहीं है, ये लिख के ले लो। तो ये फिल्म जब आएगी तब अलग ही लेवल के मजे आने वाले हैं। और वही जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कैंग द कॉन्क्वरर जो है वो आपको इस फिल्म में एकदम तगड़े रूप में देखने को मिलेगा, जैसे आपको इन्फिनिटी वॉर में थैनोस देखने को मिला था। और इसके बाद मई 1 2026 को इसी कैंग डायनेस्टी का सीक्वल आएगा avengers सीक्रेट वॉर्स। तो ऑब्वियस है जैसे इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम हुआ था वैसे ही धमाका ये दोनों मूवीज में अपने को देखने को मिलेगा। अभी हालांकि सीक्रेट वॉर्स का अभी तक डायरेक्टर भी फाइनल नहीं हुआ है, तो खैर कोई बात नहीं, अभी बहुत टाइम है, 2026 में आने वाले, अभी तो 2023 स्टार्ट ही हुआ है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पर फर्स्ट टाइम आओ तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि इसी तरह के मार्वल्स के रिलेटेड जो भी कंटेंट आएगा आपको मेरे चैनल पर सबसे पहले देखने को मिलेगा।